तो मैं आपको बता दूं कि कुछ bollywood में ऐसे भी स्टार्स हैं, जी हाँ, जिनके बैकग्राउंड राजनीतिक कैरियर से कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ है। जी हाँ, पॉलिटिक्स से आते हैं ये लोग और ये पॉलिटिक्स को ठुकरा के ही bollywood में आए हैं। वैसे मैं आपको बता दूं कि आप बहुत कम ही जानते होंगे, ऐसे ऐसे एक्टर्स इसमें शामिल हैं। जी हाँ, जो पहला नाम आता है, जी हाँ, जो पहला नाम आता है वो है रितेश देशमुख। जी हाँ, रितेश देशमुख। रितेश देशमुख के पिता विलास राव देशमुख महाराष्ट्र के तीन बार सीएम रह चुके हैं, फिर भी उन्होंने राजनीति में करियर जमाने के बारे में जरा सा भी नहीं सोचा। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ रितेश देशमुख के बारे में। उनके पिता तीन बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं महाराष्ट्र के, फिर भी उन्होंने कभी भी ये नहीं सोचा कि उनको कोई नेता बनना या फिर कोई मंत्री बनना है, कोई एमपी बनना है या फिर मुख्यमंत्री बनना है, बिल्कुल नहीं। उन्होंने अपना अलग करियर चुना। आज वो bollywood में जाने माने एक्टर हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ रितेश देशमुख के बारे में। इसके बाद आते हैं भूमि पेडनेकर। जी हाँ, भूमि पेडनेकर के पिता सतीश भी एक नेता रह चुके हैं। जी हाँ, वैसे उनके पिता की मृत्यु 2011 में हो गई थी। खैर उन्होंने तो खैर bollywood में अपना करियर जमा लिया है। वैसे इनकी एक फिल्म आई थी भक्षक, एकदम नेताओं के खिलाफ, तो यह फिल्म भी आप देख सकते हो। वैसे भूमि पेडनेकर बहुत अच्छी एक्ट्रेस है bollywood में। तीसरी आती है नेहा शर्मा। जी हाँ, नेहा शर्मा बिहार के रहने वाली हैं। उनके पिता भी राजनीति से जुड़े हुए हैं। जी हाँ, उनके पिता भी एक नेता हैं। उसके बाद आते हैं सलमान खान के जीजा। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ आयुष शर्मा के बारे में। अंतिम फिल्म में उन्होंने अन, उनको अंतिम बार देखा गया था। जी हाँ, इस उनके दादा हिमाचल के एक बहुत बड़े नेता हैं। जी हाँ, उनके दादा राजनीति में थे। वैसे उन्होंने अपना bollywood में करियर चुना है। वैसे आयुष शर्मा एक बहुत अच्छे एक्टर भी हैं। उनकी फिल्म आई थी अंतिम, जो अंतिम फिल्म थी। अभी उस आ, आगे का कौन सी फिल्म आएगा ये अभी किसी को नहीं पता है। बाकी उसके बाद आते हैं, जी हाँ, उसके बाद आते हैं चिराग पासवान। वैसे चिराग पासवान तो फिर से राजनीति में अपना करियर बचाने के लिए वापस राजनीति में ही चले गए हैं। bollywood में उनका कुछ खास नहीं हो पाया। वैसे आप बताओ, चिराग पासवान एक बहुत बड़े नेता बन सकते हैं क्या बिहार के आने वाले समय में? वैसे मुझे तो लगता है कि चिराग पासवान ने अच्छा ही किया जो bollywood से नाता तोड़ लिया। वैसे आप बताओ, कमेंट में बताओ चिराग पासवान आपको कैसे लगते हैं।